इच्छा शक्ति का मसला है, व्यवस्था की कमी नहीं है। उसी कमरे में में सिविल सर्विसेज का इम्तिहान होता है, उसी कमरे में टीईटी का होता है, ठीक? वही मेज है, वही कुर्सी है, वही मास्टर इन्विजिलेटर है। क्या ऐसा मत गलत फहमी निकाल के दिमाग में रखिएगा कि संघ लोक सेवा आयोग के इन्विजिलेटर आईएएस होते हैं। नहीं, वही सरकारी स्कूल के मास्टर, बैंक के कर्मचारी। इसका मतलब हम करा सकते हैं, कराते नहीं। तो दो ही बातें हैं, या तो हमारी प्राथमिकता नहीं, या हम चाहते हैं कि भाई ठीक है कुछ तो ऐसा रहे जिसमें हमारी भी दखल रहे। दो ही बातें हो सकती हैं। ये तो हम दखल चाहते हैं कि हम चाहें रामलाल पास हो जाए तो पास हो जाए, और हम चाहें तो रामलाल फेल हो जाए तो फेल हो जाए। या तो हम ये चाहते हैं, या हम सोचते हैं कि छोड़ो यार, चाहे जो होने दो, हमसे क्या मतलब है। दो ही बातें हो सकती हैं, तीसरी कोई बात ही नहीं। मैं देख रहा था कि 5G लॉन्च हुआ है, कहा गया कि देश में इससे आर्थिक क्रांति आएगी, संचार क्रांति आएगी, शिक्षा और चिकित्सा जैसे क्षेत्र में बड़ी छलांग भारत लगाएगा। ठीक बात है, लेकिन मेरी चिंता यह है 4G में तो ये हाल है पंडित जी, 5G के बाद क्या होगा? फिर कौन सा इम्तिहान हो पाएगा?
बहुत अच्छे से जो आपने बिल्कुल ठीक कहा कि सरकारें ये चाहती थी कि जो हम चाहें वो हो।
नहीं नहीं, ठीक ठीक, रुकिए, अब हम ठीक, अब मसला ये, मसला ये, ठीक है भैया, अब मसला ये कि हम कसौटी किसको रखेंगे?
क्योंकि
मुझे लगता है कसौटी परीक्षार्थी होना चाहिए, नेता नहीं, अधिकारी नहीं। नहीं, सरकार सर्टिफिकेट देने से दूर रहे। सारी सरकारों से मैं यही कहता रहा कि आप सर्टिफिकेट मत बांटिए कि सब ठीक हुआ, आप नहीं। जो लोग इम्तिहान दे रहे हैं, अगर वो कह रहे हैं और प्रमाण दे रहे हैं कि ये इम्तिहान ठीक नहीं हुआ, तो हमें उस इम्तिहान कराने वाली संस्था के विरुद्ध निर्णायक कार्रवाई करनी चाहिए। उत्तर प्रदेश में दरोगा भर्ती हुई, उसमें हजारों हजार छात्रों ने हजारों किस्म के साक्ष्य रखे। हाईकोर्ट में भी मामला है, अधिकारियों ने समझा दिया, नहीं नहीं सर ये तो ऐसे ही है, सब ठीक है। बोले अच्छा सब ठीक है, चलने दो। ये तरीका ठीक नहीं लोकतंत्र में।
ये हमारे बच्चे हैं, इन बच्चों के लिए आयोग हैं या आयोग के लिए बच्चे हैं? उल्टी गंगा चलाएँगे क्या हम? ये बच्चों के लिए पद हैं, आयोग हैं, व्यवस्था है, या इन पदों के लिए और आयोगों के लिए बच्चे हैं? ये पाप नहीं हो सकता। पुरानी सरकार थी मीसम जैदी की पार्टी की, तो मैंने तब एक बार कहा था इस बात को उस सरकार के सबसे बड़े चेहरे से। उन्होंने कहा कि हमारा ऐसा ऐसा, उन्होंने अपनी बात रखी। मैंने उनसे कहा कि आपने कितने भर्ती चयन बोर्डों के कितने सदस्य और चेयरमैन को जेल भेज दिया। वही बात मैं मनोज पंडित की पार्टी की सरकार से कहूँगा, किस्सा कहानी नहीं, कितनों को जेल भेजा मुझे नाम लिस्ट भेज दीजिए, और नहीं भेजा तो क्यों नहीं भेजा? एक चेन छीनने वाले को हम जेल भेज देते हैं, भेज देते हैं, मोबाइल छीनने वाले को भेज देते हैं, ठीक, सारे अपराधी जेल जाते हैं क्या? और अब तो जेल वाला वो तख्ती लगा के भी आ रहे हैं, इसी फोटो पे मैं देखता हूं कि हमें गिरफ्तार कर लो बाबूजी, ठीक। जब इतना है रौला तो जिस संस्था के द्वारा परीक्षा दरोगा की कराई गई, उस संस्था के चेयरमैन, सेक्रेटरी और मेंबर्स के खिलाफ गैंगस्टर लगा के उनको अंदर क्यों नहीं कर दें हम? क्यों नहीं कर दें? इससे बड़ा कोई विश्वासघात हो सकता है? नौजवान की के सपनों पर तुषारापात। जिस संस्था ने लेखपाल की भर्ती कराई, आठ हजार पद, पंद्रह हजार मुन्ना भाई घोषित हो गए, वो लोग जेल कब जाएँगे? मेरे जीते जी जाएँगे कि गुजर जाने के बाद जाएँगे? क्यों नहीं जेल गए? कोई रिश्ते उनसे क्या लेना देना है, जेल भेजिए। मैं फिर एक ताबीज देता हूं, ऐसी बहसें मैं एक हजार कर लूं, मुझसे हर दिन प्रदेश भर के नौजवान कहते हैं कि आप इस पर बहस करिए, इस पर बहस करिए, बच्चे चाहते हैं, लेकिन उससे कुछ होता इसलिए नहीं जब तक हम ये तय नहीं करेंगे। एक भर्ती आयोग के दस पांच बड़े चेहरों को जेल भेज दीजिए, डासना में एक लोटा थाली कंबल लेके एंट्री ले, ठीक, सारे आयोग नहीं सुधर जाए मनोज पंडित तो मैं पत्रकारिता छोड़ दूँगा, कोई मीटिंग लेने की जरूरत नहीं रहेगी, सब रॉकेट लॉन्चर की तरह से, चीते की तरह से काम करते नजर आएँगे। लेकिन अगर उनको पता है कि ये तो पुनर्वास केंद्र है, वृद्धावस्था संन्यास केंद्र है, कोई कहीं से मेंबर हो गया, कोई कहीं से चेयरमैन हो गया, किसी कहने से वो वहां काजू खा रहे हैं, मौसमी जूस पी रहे हैं, मुंह छुपताव दे रहे हैं, मस्त घूम रहे हैं, मर रहा है बच्चा।
ये बच्चा हमारा है, ये क्यों नहीं समझते भाई आप लोग? ये भाजपा कांग्रेस का, सपा बसपा का नहीं है, ये इस प्रदेश का, इस देश का बच्चा है। इनकी जवानी को आप इतने सस्ते में लेंगे? आठ आठ दस दस साल ये संघर्ष में गुजार दें, जिस समय ये देश में योगदान दे सकते हैं उस समय ये सड़क पर हैं, अदालतों में खड़े हैं। ये देश का नुकसान है, प्रदेश का नुकसान है। देश भाजपा और सपा से पहले भी था, उनके समय भी है, उनके बाद भी रहेगा। ये, ये गलतफहमी कोई ना पाले कि हम हैं तो देश है। बुनियादी प्रश्न वही है। एक परीक्षा हुई थी टीईटी की, उसके बाद दूसरा इम्तिहान हुआ, वो चलो ठीक हो गया। उसमें मुझे पता लगा भाई पर्चा आउट हो गया, लाखों बच्चे बैठे, बीस बाईस लाख, वो रोने चिल्लाने लगे। पता लगा जो मुंडन के कार्ड छापता था उस बेहुदे को पर्चा छापने को दे दिया, उसने पर्चा बांट दिया सबको। उसको आजन्म कारावास क्यों नहीं हो? इससे बड़ा पाप कोई होगा? मनोज जी, बड़ा आदमी चुनाव भी लड़ता है, बीस पच्चीस पचास लाख रुपया, दस बीस करोड़ रुपया लगा के हार भी जाए ना, तो उसकी सेहत पे बहुत फर्क नहीं होता, ऐसे झाड़ देता है। क्या दो सौ पांच सौ करोड़ का आदमी क्या फर्क पड़ रहा है? लेकिन ननकू के लड़के से पूछिए और रज्जाक के लड़के से पूछिए जाके, क्या उसकी पढ़ाई में घर का खेत गिरवी हो गया होगा, घर का खेत गिरवी हो गया होगा, अम्मा का बिछुआ पायल गिरवी रखा होगा। उनके साथ ये नहीं हो सकता। बड़े लोगों के साथ हो जाए ऊंच नीच, मुझे बहुत फर्क नहीं पड़ता, लेकिन ये भारत की आत्मा है, ये उत्तर प्रदेश की आत्मा है, ये उत्तर प्रदेश का मन है। बच्चे, इनके साथ ये अन्याय मत करिए। मैं योगी जी से कहूंगा, दरोगा भर्ती हो, लेखपाल का मसला हो, या ये जो PET है 2022, उन तो पुरानी दोनों जो भर्तियां हैं जिनमें शुचिता नहीं रही, उन भर्तियों को कराने वाली एजेंसियों के प्रमुख लोग जेल जाने चाहिए। सरकारी तामझाम में उनको बचाने की कोशिश नहीं होनी चाहिए, उनको जेल जाना ही चाहिए। और इस परीक्षा के लिए मैं अनुरोध करूंगा, बच्चियों के सेंटर जिले से बाहर नहीं हो, जो नौजवान जो युवा हैं उनके सेंटर समवर्ती जिले में रख दीजिए, जो सीमावर्ती जिला हो। फर्रुखाबाद का बच्चा है, कन्नौज में इम्तिहान करा दीजिए, टेम्पू से चला जाएगा। मैनपुरी का बच्चा है, इटावा में इम्तिहान करा दीजिए।
बलिया का बच्चा गाजीपुर में इम्तिहान दे ले, गाजीपुर वाला बलिया में दे ले, टेंपू से चला आ जाएगा, मोटरसाइकिल पर चला जाएगा भाई के साथ। लेकिन 700 किलोमीटर तो न मत भेजिए ना। फिर कर्जा लेगा किसी से बाप। मनोज बाबू ये पीड़ा समझिए, पिता फिर किसी से कर्जा लेगा दो रुपया सैकड़ा और पांच रुपया सैकड़ा पर, क्या तब कोई संदीप वर्मा, कोई रजत यादव इम्तिहान देने जाएगा। ये चीज मेरी आंख में आंसू ला देती है और उसको हासिल क्या होगा? ऐसा मत करिए। सिर्फ इम्तिहान देने भर के लिए दो चार पांच हजार रुपया खर्च हो जाए, नहीं। मुख्यमंत्री जी को चाहिए इस व्यवस्था में हस्तक्षेप करें और आयोग से कहें कि अभी समय है और नहीं तो दस दिन आगे बढ़ाइए परीक्षा, लेकिन ये व्यवस्था सुधारिए। पंद्रह की जगह दिवाली बात करिए, कोई दिक्कत नहीं, कौन पहाड़ टूट पड़ रहा है, लेकिन ये परीक्षा उस ऐसे ही होनी चाहिए। न्यूनतम बोझ पड़े परिवार पर। हिंदुस्तान और उत्तर प्रदेश का जो बहुसंख्यक व्यक्ति है वो आज भी गरीब है। सरकारी कागजों में क्या लिखा है मैं उस बहस में नहीं जाऊंगा, लेकिन मनोज जी इस बात से सहमत होंगे, मीसम जैदी भी, कि अगर हमको 80 करोड़ लोगों को मेरे भाई गेहूं देना पड़ रहा है, चावल देना पड़ रहा है जिंदा रखने के लिए 80 करोड़, तो उनका बच्चा गाजियाबाद से गाजीपुर तक कैसे चला जाएगा इम्तिहान देने, कैसे चला जाएगा? इसलिए कृपा करो भाई, ये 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 अन्यायपूर्ण व्यवस्था है, ये क्रूरतापूर्ण व्यवस्था है। हम अपने बच्चों को पारदर्शी इम्तिहान और जिले में इम्तिहान भी नहीं दे सकते क्या? नौकरी तो बाद की चीज है। मैं बहुत भावुक मन से सरकार से कहूंगा, इस व्यवस्था को बदल दीजिए। हमारे शहर की, प्रदेश की बच्चियों के पांव में इसलिए छाले नहीं पड़े कि उनको PET का इम्तिहान देना है।